निरेगा माधनी निदासा, सा निदा निदापा, पाल पाल्मा रे गाडे, निदा निदापा, निदापा, नमस्कार दोस्तो, मैं एसके सर्मा अपने यूट्योब चैनल, सब आलायम्यूजिक में आप सभी का हार्दे अबीनिदानाणाश करता हो। दोस्तों, आज मैं बहुती सुन्दर टीटोरियल लेकर के आया हूँ, जिसका टॉपिक है स्वर्विस्तार आफ राग यमन, अधार राग यमन का आलाप कैसे करें, उसकी बढ़त कैसे करें, दोस्तों, एक सुचना और है, आपको यदि सीखना है, तो आप वीडियो को एंड तक देखें, यह नहीं कि आपने, मनलों एक मिट देखा, दो मिट देखा, तो आपकी कुछ समझ में नहीं आएगा, यह जो मैंने आपको नोट्स बताएं, आपको कहीं नहीं मिलेंगे, लिखे हुए कहीं नहीं मिलेंगे, यह हर को ही नहीं बताता है, यह तना मैंने आपको बड़ी मैनत से यह टीटोरियल ब पिर आप देखना आप कितने अच्छे कलाकार बनते हैं और दोस्तों मेरी एक आप से रिक्वेश्ट है कि सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर फ्यूटर में आप सीखते रहते हमेशा इस ट्राइब के वीडियो आपको बने ट्यूरियल की आउश् पढ़ती है तो मेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे सारे वीडियो आप तक पहुंचते रहें दोस्तों इसका विश्टार कैशे करें और किन किन बातों को पहले मद नजद रखना चाहिए हमें विश्टार करने से पहले किन चीज़ों की या वो जानकारिया कौन कौन सी ह जो हमें मेरे दिमाग में होनी चाहिए आप सभी के दिमाग में होनी चाहिए राग का अप लेना बहुत ही इंपोरिंट है जैसे कि अगर आप राग आज-का अपना राग यमन है जिसे मौनली जीए कि अधि आप स्टेज पर्फॉर्मर है या आप किसी भी संगीत संगोस्टी में आप एक हार्मोनिय प्लेयर और सिंगर हैं आप भजन गीत गा रहे हैं लेकिन आपको उसका जो भजन या गीत शुरू करने से पहले जो अलाब लिया जाता है वो नहीं आता है तो वो राग या वो गीत अतना अच्छा नहीं लगता है सुरूता अतना अच्छा नहीं समझते हैं लेकिन यदि आपको अलाब लेना आता है तो सुरूताओं के कान खड़े हो जाते हैं सुरूता समझते हैं रहे बहुत अच्छा ये गायक है तो वहां पर आलाप लेना इसलिए आवशक है क्योंकि राग का आलाप ये दरसाता है कि ये कौन सा राग को बाने जा रहा है जो आलाप है आलाप इटसेल्प परजेंट दरागास तो इसलिए दोस्तों आईए बताते हैं कि उसमें किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए बैसे राग एमन में सफर कौन कौन से लगते हैं ये पहले जान लेना आवशक है राग एमन हमेशा नी से सुरू होता है सा नीरे का मा पाधनी सा सानी दापा मा गारे सा इसमें सभी सुर सुद रूप में लगते हैं अल्ली मा ऐसा है जो कि तीबर लगता है सुद नहीं लगता इसमें मा तीबर है और बाकि सभी सुद रूप में लगते हैं नीरे का मा पाधनी सा सानी दापा मा गारे सा ये राग एमन के स्वर हैं जो इससे पता लगता है कि इसमें कौन-कौन से सुर लग रहे हैं लेकिन अभी सवाल ही उड़ता है कि हमें मात्र स्वरों की जानकारी होने से हम राग की बढ़त कर सकते हैं जी नहीं, नहीं कर सकते हैं इसके लिए किन किन बातों का जानना हवशक है राग मिश्थार के लिए या आलाप सीखने के लिए ये पर्टिकूलर में एक राग आपको बता रहा हूँ और इसको अगर आपने सीख लिए दोस्तों तो आप किसी भी राग का अलाप ले सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है मैं ऐसा फर्मूल आपको बताऊँगा जिससे की आप कंप्लीटली सभी रागों का अपने आप सीख जाएंगे बहुत हिंट मिलेगा, वेरी वेरी हिंट्स एंड बेरी इंपर्टन टिप्स तो दोस्तो सबसे पहली इ Merci बत है कि ऑग के सफरोंं की जानकारी होना चाहिए तो हमें राग के सफरोंं की जानकारी होगे इसमें सा है, साता है, सारेगा, मा इपर, पाता नीसा ये राग जो एने नीस से स्टार्ट होता है वो भी बताओंगे नियसे क्यों इस्टार्ट होता है तो सबसे पहले ये राप के स्वरों की जानकारी है दूसरी बात है नियास के स्वर ये पता होना चाहिए अन्दा आप नहीं कर सकते इसका राप का विश्थार आपको एह पता नहीं होगा कि हमें कहां ठहराओ देना है किस स्वर के उपर हमें रुखना है तो आप कैसे बिस्तार करेंगे उसका किसी ने बनाया है राग तो उसमें कुछ बिस्षरामती के लिए इस्तान भी निदारित किया है हर राग में विसरांती मीन्स जहां पर हम तोड़ा अराम ले सकें अपनी सांस बर सकें गाते रहेंगे और कहीं सवर पर ठहराओ नहीं मिलेगा तो हम कैसे अपनी सांस बरेंगे तो जो ठहराओ आता है एक या दो मात्रा का उसने में हमें सांस लेने के लिए पर्याप्त है वो ठहरा तो और दूसरी बात है कि वहाँ पे हमारे जो फरेज है सम्दाय है वो वहाँ पे खतम होता है जैसे देखना नीरेगा देखो गापे हम रुके क्योंकि गापे पहुच दी है मैंने नीरेगा नीरेशा दो सरों पे ठहराओ आया गापे ठहराओ आया और सा पे आया तो इसका मतलब इसमें गावी बिस्तरांती का इस्तान है न्यास का सोरे और सड़ज भी है गांदार सड़ज दो हो गए है तो और भी बताएंगे इसमें कौन कौन से इस्तान है तो इसमें न्यास के सोर सा है रे है रे पे बहुत ज़्यादा ठहराओ नहीं होता लेकिन रे भी है ठहराओ सा पे अदिप होता है गांदार पे अदिप होता है पंचम पे होता है उसके बाद धेवत पे नहीं होता है कोई ठहराओ निशाद पे होता है ये ठेराओ के इस्तान है तीसरी बात है दोस्तो राग की विसेस्वर संगतियां हमको पता होना चाहिए जैसे नीरेगा एक होगी विसेस्वर संगति नीरेगा माधानी नीदा पाँ ये भी विसेस्वर संगतियां हो तीसरा नीरेगा मारेगा पारेशा एक विसेस्वर संगतियां हो ती और विसेस्वर संगति दोस्तों इन सबी चीज़ों का जानना आवशक है तब ही राप की बड़त हो पाएगी तो हमें राप के स्वर पता हो गए न्यास के स्वर भी पता लग गए कहां कहां ठहराओ देना हमको उसके बाद कुछ विसेस्वर संगतियां सबसे और भी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है राप के बादी और संबादी स्वर देखिए बादी स्वर बहुत इंपॉर्टेंट एक कीनोट होता है किसी भी राप का स्वर का और संबादी कॉंसोनेंट होता है तो इसका राग यमन का बादी स्वर गांधार और संबादी स्वर निशाद ये दो स्वर है इसके इन पे तो ठहराओ दे नहीं देना होता है इन पर बहुत अधिक खेरा होता है और राग में बादी स्वर या की नोट सबसे ज़्यादा देखने में आता है उबहर के आता है राग में बाहुल होता है उसका वो हमेशा इसको बादी स्वर को किसकी उपादी दी जाती है किंग की जैसे एक किंगडम का राजा ही तो सब होता है king और तो है cannot cannot और है उसकी अप्मकी से दी जाती है minister वे राजा कभी इतनी ज़्याह 있다 प्रजासे बात नहीं करता है अपनी सराह मस्बरा जो लेता है वो अपने minister से लेता है तो यह नि की राजा के बाद दूसर नमबर इसका आता है तो ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल गांधार का है राग एमन में उसके बाद निशाद का और इसके अलावा जो बचे हुए सोरे हैं देयार सब्जेक्ट अफ दा किंग्डम वो पिरजा है राजा की है अब को समझ में आ गया होगा अब आता है राग का चलन तो ये राग का चलन होता है चलन से ही तो पता लगता है कि ये राग राग है कोई स्वर तो एक राग में जैसे इसमें और कई राग बहुत सारे हैं जिसमें ये जो इसमें स्वर लग रहे हैं वोई उसमें स्वर लग रहे हैं तो इस से राग सही समझ में नहीं आता स्वरों से उसके चलन के इसाब से पता लगता है चलन कैसे चलन है इसका अब देखना मैंने बोला था कि नी से क्यों श्टर नीरेगा सासे नहीं स्टर्ट होता है चलन नीरेगा बैसे संगीत कारों ने संगीत के पंडितों ने ये बोला है कि अगर हम ऐसे बजाते हैं यहां से सासे तो वो भी कोई गलत नहीं है क्योंकि इसकी जाती संपूर संपूर जाती है यानि इसकी जाती से ये पता चलता है कि इसमें आरो में भी साथ स्वर लगना चाहिए और अबरो में भी साथ स्वर लगना चाहिए तो इस टाइप से इसकी जाती सब पूर जाती हुए लेकिन जब राग के चलन की बाद आती है तो संगीत के विद्वानों उन्हें जो बनाया है उसी इसाब से समझना आवश्चक है साथ से नहीं स्टार्ट होता है ये नी से होता है नी देगा माधानी नी देगा माधानी अब देखिए जैसे अगर मैं इसको नी माननू मा को नी माननू तो नी नी रेगा होगे न यानि बैलन्स बरावर होगा जैसे स्वार इसमें लगए नी देगा माधानी इसको बैलन्स बनाने के लिए आपको इस टाइप से उन्होंने नीसे सुरू उठिया है इसका चलन चलन इसका सही क्या है वो तो राक के स्वर है सानी देगा मापादनी सा सानी दापा मागरे सा अब इसका चलन क्या है तो देखना नीरेगा माधानी नीदासा सानी दादनी दापा पामरेगा अब इसका चलन क्या है नीरेगा रे नीदा नीरेसा यह है इसका चलन इसको चलन के हिसाब से पाको हम आरो में वर्जित करते हैं जैसे नीरेगा माधानी नीदासा यही पाको मैंने आरो में बजित किया है और उतरते समय पाको कबर किया है अब रो में तो यह दोस्तों यहां तक आपको उम्मित करता हूं समझने आ गया होगा अब आते हैं वो कौन से तरीके हैं जिससे राग का विस्तार करें इट इस डिवाइड इंटू फोर खेज़ राग विस्तार राग का अलाग चार भाबों में विभाजित किया है चार खेजों में माटा गया है फेज एक जो रहेगा उसमें क्या है मंदर सब्टक कवर करना है उसके नोट्स लेना है प्लस अधिक से अधिक गांधार तक जाना है मंदर सब्टक के ये पहला फेज है और दूसरा फेज आता है उसमें भी मंदर सब्टक की यानि की लोर अक्टिप के नोट्स लगते हैं और वो मैक्सिमम पंचम तक जाता है मज़सर तक के पंचम तक और जो इसका तीसरा फेज आएगा वो जो है ना इसके निशाथ तक जाएगा नी तक लेकिन सम्टाइम्स कभी कभार जरुवत पढ़ने पर तार साभी टच किया जा सकता है अब आता है चौता फेज चौते फेज में हम तार के सरज तक जाते हैं और उसके बियॉंड देट उसके उपर भी जाते हैं कभी कभार तो ये चार फेज मैंने आपको बताए हैं अब देखते हैं एके करके दोस्तो राव के रोग्रेशन को कैसे किया जाए ये चार फेजों में बताऊँगा इसको चार फेजों में मैं कवर करूँगा पहला फेज देखें आप जो मैंने बताया था लोवर ओक्टेव के कुछ नोट्स लिए जाएंगे मैक्सिमम जादा से जादा नोट्स लोवर ओक्टेव के रहेंगे फ़र्ट पेज में और मद्स तक के कांधार तक सा नी नी दा नी दा नी दा नी नी दा नी दा नी दे सा नी दा नी दा पा मादानी वानी धापा मादानी निधा निधा नीधा नीधे ले साथ नीदे गारे नीदा नीदे गारे नीदे नीदे गारे नीदा नीदे साँ तो दोस्तो ये इसका पैला पे जुगा मैं इसके मंद सब्तक के मध्यम तक गया मा तक गया तीबर मा तक यहां तक मैंने कबर किया और जियो जो बिस्तान ने वहां पे मैंने खेराव लिया और पौज किया वहां पे और मंद सब्तक के मैं गार तक आया अब आईए इसके दूसरे पेश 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 जिसमें भी कुछ लोवत और टेप के नोट्स लेंगे और इसके मतसब तक के पंचम तक कवर किया जाएगा आईए नीरे गाँ नीरे गा इसके नीरे ग्मामा गाँ नीरे गामारे काशा नीदा नीरे गाँ निमामागा गामागा पाई पामारे गारे निदा निरे गामारे गामागा पारे साँ निनी दानी रमादानी देगा मां का पारे साँ तो दोस्तों ये आलाप चारी का दूसरा भेज हुआ और इसको आप बोल आलाप में भी इसकी तैयारी करें अभ्यास करें तो बहुत अच्छा रहेगा आपके गले के लिए अभी आते हैं दोस्तों इसके तीसरे फेज बने और तीसरे फेज में मैंने बताया था मद सत्तक के गांधर तक अपन नोट्स लेंगे देखें नीरे गा वा मा मा का गमा गम गमा गपाः गामधानी निर्दापा गामधानी निर्दापा गामधानी मधामानी निर्दापा नीरे गागा मामा धादा नीनी माधा नीमा नीदा पा पामारे गारे नीदा नीरे गारे नीदा नीरे साथ दोस्तों इसमें तीसरे हेज में मैंने शिर्फ नी और धा दोई नोट लिये हैं लोवर आप्टे नी और धा नीदा नीरे साथ तो दोस्तों इसके बाद में देखते हैं फूर्थ पेज और फूर्थ पेज में तार सड़त को टच करना है और ताकीद आप एकदम से उभर के आएं नीरे गा गारे नीदा नीरे गा मा मा गा मा गा पा गाम दानी नीदा नीदा साथ तो दोस्तों यह था पेज नीरे नीदा साथ तो दोस्तों ये था भेज नमबर फोर अभी ये चार भेज हैं राग को घंटों तक गाया जा सकता है इसका विश्तार तीनों सब्तकों में होता है लोवर अक्टेव, मिडिल अक्टेव, हाई राग्टेव, सबी में होता है तो इस राग्ट में जो मैंने आपको, लेकिन कोई स्टेज पर प्रोग्राम को आप पर्फॉर्म कर रहे हैं तो वहाँ पे इतना बड़ा आलाप लेना जैसे गीत के पहले, कोई गीत या बंदिस काने से पहले राग्ट को सुरू करने से पहले जो पूर्व आलाप लिया जाता है, वो सौर्ट होता है तो उस में आप जो मैंने एक नमबर फश्ट फिज बताया उस आलाप को आप गा सकते हैं उसमें वो पूरा उसमें विब्रान क्योंकि उसमें लोवर ओक्टेव के सारे नोट्स जो नोट्स लगते वह पूरे कवर हो रहा है,वेदर इड़ इस प्राउम लोवड ओक्टेव और कुछ नोट्स हैं, जो मिडल ओक्टेव से भी हो रहा है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा टीटोरियल अच्छा लगा होगा और सब्सक्राइब करें आप बेल आइकन को प्रेस कर दें ताक ही मेरे सारे नोटिपिकेशन्स और अपलोड रने वाले वीडियो आप तक टाइम लिए पूंचते रहें नमस्कार दोस्तों आपका दिन सोभो जाए शियराम